हाय दोस्तों, आज पहली बार एक लाइव व्लॉग डाल रहा हूँ कैसे एक interventional radiologist अपना दिन बिताते हैं। हमने अपने दिन की शुरुआत की भक्ति वेदांत हॉस्पिटल से मीरा रोड जाके अपनी टीम को ग्रीट किया। हर चीज़ का एसओपी और प्रोटोकॉल्स होता है, गाउन कैसे पहनना है, ग्लव्स पहनने का अपना तरीका होता है। ऑफ कोर्स एक डॉक्टर अपनी टीम के बिना कुछ नहीं है। And Bhaktivedanta Hospital Mira Road has one of the finest teams I have worked with despite working in so many big hospitals. ये हम एक स्पेशल क्लोराप्रेप डिवाइस यूज़ कर रहे हैं। यूरोप और यूएसए के मैक्सिमम देशों में ये यूज़ किया जाता है डिसइंफेक्शन के लिए। इसको बस स्क्रेप करके हम पेशेंट के स्किन पे जॉ से लेके चेस्ट तक पूरा क्लीन कर देते हैं एंड ये डिसइंफेक्टेंट्स तीन मिनट के अंदर पूरा स्किन को डिसइंफेक्ट कर देता है ताकि बिल्कुल भी पेशेंट को कोई इन्फेक्शन रिस्क ना रहे। इतनी अच्छी मात्रा में इतने अच्छे डिसइंफेक्शन के बाद हम निश्चिंत हो जाते हैं। ऑफकोर्स पूरा procedure देखने के लिए ये आई बटन पे वीडियो है, आप जाकर लाइव डेमो देख सकते हैं। मेरा procedure हो गया तो मैं तो चला अपने नेक्स्ट हॉस्पिटल, अपने नेक्स्ट सेंटर। जाते जाते हम कार में इजी नहीं ले सकते हैं, हमें इमीडिएटली फ़ोन पे लगकर एक बार आपने ड्राइवर को इंस्ट्रक्ट कर दिया कि आपका नेक्स्ट सेंटर कौन सा है, इमीडिएटली आप अपने मोबाइल पे लग जाते हो और आपको अपने नेक्स्ट केस का कोऑर्डिनेशन शुरू कर देना पड़ता है कि मैं दस मिनट में पहुंच रहा हूँ, पेशेंट को टेबल पे ले लो, ये वाला सीटी कट ले लो, एक्सेट्रा। सो ऐसा मत सोचिए कि डॉक्टर्स कार में रेस्ट कर पाते हैं बीच में ट्रैवलिंग के, बिल्कुल रेस्ट नहीं मिलता है, आपका पूरा टाइम कोऑर्डिनेशन में जाता है अलग अलग केसेस के। ऑफ कोर्स कई बार नाश्ता या खाना कार में करना पड़ता है क्योंकि दिन में स्केड्यूल इतना हैवी है और अगला पेशेंट ऑलरेडी गुस्से में बैठा हुआ है कि डॉक्टर पंद्रह मिनट लेट है, तो आप अफोर्ड नहीं कर सकते कि आप उससे कहो कि मैं इधर पाँच मिनट ब्रेक लेके नाश्ता करूँगा। ये हम पहुँच गए यूनिटी डायग्नोस्टिक सेंटर बोरीवली में, देवीपाड़ा मेट्रो के सामने है ये सेंटर। अब शुरू करने जा रहे हैं हम एक सीटी गाइडेड बायोप्सी procedure. ये पेशेंट को स्पाइन का इन्फेक्शन है, ऑफकोर्स इन्फेक्शन है या कैंसर है इसमें डाउट है, तो डॉक्टर्स हमसे चाहते हैं कि हम एक special drill biopsy gun use करके ये पेशेंट के स्पाइन से थोड़ा सा सैम्पल्स लाएं और उसे लैब में टेस्टिंग के लिए भेजें।
तब तक हम अपनी बाकी स्ट्रैटेजी बना लेते हैं। टीम से डिस्कशन के बाद, स्ट्रैटेजी के बाद प्रोसेस शुरू किया जाएगा। सो फाइनल प्लानिंग स्टेज के बाद चलिए आइए सीटी कंसोल में और बायोप्सी प्रोसेस शुरू करते हैं। ये पहन लिए स्टराइल ग्लव्स, ये बायोप्सी शुरू कर ली। ऑफकोर्स मैं आपको ये बहुत ही fast forward time lapse mode पे दिखा रहा हूँ। ये ले लिए सैम्पल्स। पूरे वीडियो के लिए अगेन इसका हम लाइव डेमो बना चुके हैं, आप आई बटन पे जाके वो भी देख सकते हैं। एंड में मैं एंड स्क्रीन्स पे भी ये सारे लाइव डेमो दिखा दूंगा इस दिन हमने जो जो केस किए हैं। फाइनली ये सैंपल जा चुके हैं और हम रवाना हो चले अपने नेक्स्ट सेंटर के लिए, जो है सुराना हॉस्पिटल मलाड। ये आप पहुंच गए हम हॉस्पिटल और यहाँ पे हमारे तीन बैक टू बैक केसेस हैं। दो है Thyroid Nodule ablations, एक पेशेंट गोवा से आए हैं, एक पेशेंट केरला से आए हैं। अगेन हमारे जो अवेयरनेस कैंपेन है उसके द्वारा ये इन्फॉर्मेशन उन तक पहुंची, उनके रिलेटिव्स को हमने ट्रीट किया था तो अब वो भी आए अपना इलाज कराने। गोवा वाला पेशेंट हमारे लिए बहुत स्पेशल है क्योंकि इनके दोनों साइड Thyroid Nodules है और पहली बार हमने दोनों नॉड्यूल्स को एक ही सेशन में ख़त्म किया है। यूजुअली मैं एक नॉड्यूल एक टाइम पे करता हूँ और कुछ हफ्ते बाद सेकेंड नॉड्यूल को टारगेट करता हूँ सेफ्टी के लिए, क्योंकि ये पेशेंट इतना दूर से आए थे, हम इन्हें दो बार नहीं बुलाना चाह रहे थे, इसलिए हमने एक ही सेशन में दोनों नॉड्यूल्स को डिस्ट्रॉय कर दिया, सब कुछ एक नीडल से। सो ये दोनों प्रोसीजर्स नीडल से, थर्मल एब्लेशन से सुन करके पेशेंट के होश में रहते हुए ख़त्म करने के बाद अब हम ले रहे एक स्पेशल केस जो है वीना सील। केस शुरू करने के पहले अगर आप ये पुराने एब्लेशन वीडियोस का लाइव डेमो देखना चाह रहे हो तो वापस आई बटन में जा सकते हो, लास्ट में एंड स्क्रीन में भी शेयर करूँगा। ये हमने शुरू कर दिया वीना सील procedure. छोटी सी पतली सी सुई से सुन करने के बाद कोई नर्व ब्लॉक या कोई स्पाइनल एनेस्थीसिया या जनरल एनेस्थीसिया नहीं दिया है। एक माइक्रोपंचर किट ले लिया, उसे अपग्रेड करके ब्लू शीथ में कन्वर्ट कर दिया। फाइनली ग्लू की गन ये रेडी है और ग्लू डिप्लॉय करना शुरू किया। इस procedure का नाम है वीना सील। Varicose Veins के लिए आज की तारीख में इससे बेटर procedure नहीं है। वीना सील procedure कंप्लीट किया। अब टाइम आ गया है क्लिनिक जाने का। जी हाँ, सही सुना आपने, अभी तक घर का टाइम नहीं है, अभी क्लिनिक पे पेशेंट्स बैठे हुए बहुत सारे। तो ये हम क्लिनिक पे पहुँचे, वन बाय वन पेशेंट्स ख़त्म किए। अब हम निकल पड़े घर के लिए। फाइनली आप कितना भी थक जाओ, आपकी पीठ दुख रही है, भयंकर तरीके से आपको नींद आ रही है, भूख लग रही है, लेकिन घर पहुंच के सबसे पहले टर्न है बेटे के साथ खेलने का, क्योंकि वो बेचारा सुबह से रुका हुआ है अपने पापा के साथ पाँच मिनट खेलने के लिए। और बेटे के साथ खेलने के बाद, नहाने धोने के खाने के बाद चले हम बिस्तर पे। अब इतना टायरिंग था डे, लेकिन कल सुबह फिर से सात बजे दिन शुरू करना है। कल चलेंगे सैफ़ी हॉस्पिटल चर्नी रोड और लीलावती हॉस्पिटल बांद्रा, और उसके बाद दोबारा क्लिनिक पे। फिर कभी वापस मिलेंगे और दोबारा देखेंगे day in the life of an I R, एक interventional radiologist की दिनचर्या। I hope आपको पता चला कि एक डॉक्टर की लाइफ कैसे गुजरती है सुबह से लेकर रात तक। एंड आप इस वीडियो को बहुत सारा प्यार दो, आगे चैनल पे जुड़े रहिए क्योंकि हम बहुत सारा कंटेंट लाने वाले हैं बहुत अलग अलग प्रकार के नॉन सर्जिकल मैनेजमेंट्स के लिए।
दोस्तों, हमारे चैनल की एक ख़ास बात हमेशा ये रही है कि अगर आप हमारे कमेंट सेक्शन में जाएंगे तो ऐसा एक भी कमेंट नहीं है आज तक जो हमने आंसर नहीं किया है। ऑफ कोर्स धीरे धीरे कमेंट के नंबर्स इतने ज़्यादा बढ़ रहे हैं कि शायद हम ये मेंटेन ना कर पाए, लेकिन जब तक कर पाए हम ये करेंगे। तो अगर आपको ऐसी कोई भी बीमारी है जो आपको लगता है कि इंटरवेंशन radiologist सुई से डील कर सकता है, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, उसके ऊपर हम वीडियोस भी बनाएंगे और कोशिश करेंगे कि आपको हम कोई लीड दे जिससे आप हम डायरेक्ट हमारी टीम से और मुझसे बात कर सकते हैं। ये सारे ऑपरेशंस या प्रोसीजर्स जो आज हुए, इन सब का एंड स्क्रीन में स्क्रीन दिखा रहा हूँ। आपको जो लाइव डेमो देखना है आप जाकर पूरा वीडियो देख सकते हो वॉइस ओवर के साथ। सुरक्षित रहिए, सशक्त रहिए।